तो नमस्कार दोस्तों, arupTalk Blogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं arup, आपका दोस्त, लेके हाजिर हूं आपके पास एक नए वीडियो के साथ। सो आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम अपने WordPress Website में Right click को डिसेबल करते हैं। उससे पहले हम ये जानेंगे कि क्यों कोई वेबसाइट ओनर अपनी वेबसाइट में Right click disable करता है। देखिए दोस्तों, अगर आपने अपनी वेबसाइट में Right click disable नहीं किया है तो जब भी कोई भी यूज़र आपके वेबसाइट में आएगा वो Right click करके आपकी किसी भी इमेज को डाउनलोड कर सकता है, इमेज के पाथ को यहाँ से कॉपी कर सकता है, या फिर अगर वो चाहते हैं किसी कंटेंट को कॉपी करना तो वो डायरेक्टली आपके वेबसाइट में किसी भी कंटेंट को वो कॉपी कर सकता है। बस वो यहाँ से सेलेक्ट करेगा और वो उस कंटेंट को Right click करके यहाँ से कॉपी कर सकता है। इसके अलावा अगर कोई यूज़र चाहे आपके वेबसाइट के कोड को इंस्पेक्ट करना तो वो Right click करके यहाँ से इंस्पेक्ट में जाके वो आपके कोड को भी यहाँ से इंस्पेक्ट कर सकता है। सो ये सारे ऑप्शंस मिल जाता है एक यूज़र को अगर आपने अपनी वेबसाइट में Right click को डिसेबल नहीं किया है। बट अगर आप चाहते हैं कि आपका कोई भी यूज़र वेबसाइट में आए लेकिन आ, वो यूज़र ये सारे काम ना कर पाए आपकी वेबसाइट में, तो इसके लिए आपको अपनी वेबसाइट में Right click को डिसेबल करना होगा। सो, आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं। सो वीडियो दोस्तों काफी इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल होने वाली है, इस वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारे चैनल पर आने वाले सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। सो, हमें यहाँ से प्लगइन वाले सेक्शन में आना है और यहाँ से हमें ऐड न्यू पे क्लिक करना है। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ से एक प्लगइन सर्च करेंगे जिसका नाम है Disable Right click. इस प्लगइन को हमें सिंपली इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करके इसे इंस्टॉल कर लेना है। सो प्लगइन जैसे इंस्टॉल हो जाएगी उसके बाद हमें यहाँ से एक्टिवेट बटन पे क्लिक करके हम इस प्लगइन को एक्टिव कर लेंगे। जैसे ही प्लगइन यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगी उसके बाद इस प्लगइन का सेटिंग हमें मिलेगी हमारे डैशबोर्ड में। यहाँ जो सेटिंग ऑप्शन है इस सेटिंग ऑप्शन के अंदर हम सेटिंग ऑप्शन के अंदर आएंगे। यहाँ पर देखिए हमें एक ऑप्शन मिलेगी disable right click for WP, जिस प्लगइन को अभी हमने इंस्टॉल किया। सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसका सेटिंग ओपन हो जाएगी। सेटिंग यहाँ पर ज़्यादा कुछ है नहीं इस प्लगइन में, दो ही सेटिंग है, एक ही सेटिंग है जहां पर हमें एक नो और येस का ऑप्शन मिल रहा है। यह है show message on disable event, मतलब अगर हम यहाँ से येस करते हैं तो यूजर जैसे ही Right click करेगा तो उसे शो हो जाएगी कि Right click disable है, लेकिन अगर हम नो करेंगे तो वो शो नहीं होगी, Right click भी नहीं होगी। सो हम इसे येस कर देते हैं यहाँ से। उसके बाद फिर हम सेव सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। अब सेव सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको एक मैसेज दिख रही है, if administrator और site editor logged in he can access everything without any of the above restrictions। मतलब अगर एडमिनिस्ट्रेटर लॉग्ड इन है या फिर एडिटर लॉग्ड इन है तो वो Right click कर सकता है। सो, जैसे यहाँ पर सेटिंग सेव हो जाएगी, अब देखिए हम अपनी वेबसाइट में आते हैं, यहाँ पर हम रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने के बाद देखिए अभी हम यहाँ पर as an administrator logged in है, इसीलिए अगर हम यहाँ पर Right click करेंगे तो देखिए Right click होगा। यहाँ पर हम किसी कंटेंट को अगर कॉपी करना चाहेंगे तो वो कॉपी होगा। लेकिन जैसे ही इस वेबसाइट को हम इनकॉग्निटो मोड में ओपन कर लेंगे यहाँ से, उसके बाद देखिए यहाँ पर Right click disable हो जाएगी। सो इसे हमने इनकॉग्निटो मोड में ओपन कर लिया।
अब इस वेबसाइट पर अगर हम Right click करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको मैसेज आ रहा है Right click disable. अब कोई भी यूज़र यहाँ पर Right click नहीं कर सकता है, ना ही किसी कंटेंट को यहाँ से कॉपी कर सकता है। यूज़र अगर चाहे इसे कॉपी करना तो यहाँ से ये सेलेक्ट ही नहीं होगा, इसे कॉपी नहीं कर सकता। यूज़र अगर Right click करता है तो यहाँ पर Right click disable का मैसेज आ जाएगा। यूज़र यहाँ से Right click नहीं कर सकता, ना ही किसी कंटेंट को यहाँ से कॉपी कर सकता है। सो, इस तरह से दोस्तों हम अपनी वेबसाइट में Right click को डिसेबल कर सकते हैं so that user cannot copy any of the content from our website. So hopefully ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही, आपको पता चला कि कैसे हम Right click को डिसेबल करते हैं। तो बस दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तो बाय एंड टेक केयर।